Hello everyone, welcome back to my channel Shanaya fashion dress. So guys, in today's video I am sharing most trending dress designing. So guys, एक ये पार्टी वेयर dress है और हमने हैंड वर्क से एम्ब्रॉयडरी की है। तो please for watching in this video. So guys, यहाँ पर हम आपको मटेरियल के बारे में बताएंगे। सबसे पहले हमने वाइट कलर के मोतियों का यूज़ किया है। Then इसके बाद यहाँ पर हमने गोल्डन कलर की पत्तियों का यूज़ किया है और ये वाइट कलर के पर्ल हैं। और इसके बाद यहाँ पर हमने वाइट कलर के कट बीड्स लिए हैं, आप इसको कटदाना भी कह सकते हो। Then इसके बाद यहाँ पर हमने सीक्वेंस सितारा लिया है और वाइट कलर की जरकन का यूज़ किया है। सो गाइस, अब हम आपको फैब्रिक के बारे में बताएंगे। ये हमारा थ्री मीटर फैब्रिक है और जो हम फैब्रिक यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं वो है टापटा फैब्रिक। आप देख सकते हो थोड़ा इसमें शाइनिंग सी है इस फैब्रिक में और इस तरीके से। सो गाइस, सबसे पहले हम यहाँ पर टॉप पार्ट लेंगे और उसकी जो लेंथ रहेगी वो सोलह इंच है और हमारी जो तैयार रहेगी वो पंद्रह इंच तैयार रहेगी और विड्थ है इसकी थर्टीन इंच। हमने टॉप की मार्किंग कर ली थी, इस तरीके से आप देख सकते हो। और यहाँ पर हमने कटिंग नहीं की है क्योंकि हम यहाँ पर एम्ब्रॉयडरी करेंगे, इसलिए हमने फैब्रिक को कट नहीं किया है। सबसे पहले हम यहाँ पर नेक पर निशान लगाएंगे। नेक जो विड्थ है फाइव इंच है और लेंथ है साढ़े दस इंच। अब यहाँ पर हम लाइन को स्ट्रेट करेंगे इस तरीके से, फाइव इंच पर मार्क करेंगे और इस तरीके से एक बॉक्स बना लेंगे। बॉक्स बनाने के बाद यहाँ पर हम टू इंच पर मार्किंग करेंगे और नेक में हम गोलाई दे देंगे इस तरीके से। सो गाइस, गोलाई देने के बाद हम नेक को इस तरीके से ट्रेस कर लेंगे और अब हम मार्किंग को डार्क कर लेंगे निशान को इस तरीके से। सो गाइस, अब यहाँ पर हम नेक पर डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे इस तरीके से। बहुत ही ज़्यादा इजी है इस तरीके से नेक को डिज़ाइन करना। I hope आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Then इसके बाद यहाँ पर हम फ्लावर्स बनाएंगे इस तरीके से। फ्लावर्स बनाने के बाद यहाँ पर हम पत्तियों को बनाएंगे और यहाँ पर हमने इस तरीके से यहाँ पर हमें डंडी को निकाल लेना है। बहुत ही ज़्यादा इजी है इस तरीके से फ्लावर्स को बनाना। और अब हम यहाँ पर डिज़ाइन को धीरे-धीरे इस तरीके से कंप्लीट कर लेंगे।
सो गाइस हमें इसी तरीके से दूसरी साइड को भी डिज़ाइन को कंप्लीट कर लेना है। इस तरीके से आप देख सकते हो। और सेम इसी तरीके से हमें इधर भी डिज़ाइन को ट्रेस कर लेना है। आप देख सकते हो हमारा जो डिज़ाइन है वो कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पर हम एम्ब्रॉयडरी करना स्टार्ट करेंगे। इस तरीके से हमने फ्रेम को लिया है और अब हम यहाँ पर फेविकोल का यूज़ करते हुए ये वाइट कलर की जरकन है, सबसे पहले हम इनको लगाएंगे और इन इनको हमें तीन से चार घंटे ड्राई करने के लिए रख देना है, अच्छे से जो सूख जाएंगे फेविकोल। और इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप हमें फॉलो करते हुए नेक को इस तरीके से हम कंप्लीट कर लेंगे। इस तरीके से हमें पूरे नेक पर जरकन को लगा लेना है। Then इसके बाद यहाँ पर हम फ्लावर्स बनाएंगे। सबसे पहले हम नीडल को फैब्रिक में से निकालेंगे और इस तरह और स्टिच कर लेंगे। Then फिर से हम नीडल को फैब्रिक में से निकालते हुए फिर से हम मोती को लेंगे और इस तरीके से हम स्टिच कर लेंगे। इसी तरीके से हमें पूरे फ्लावर्स को स्टिच कर लेना है। बहुत ही ज़्यादा इजी है इस तरीके से एम्ब्रॉयडरी को करना। Then इसके बाद यहाँ पर हम पत्ती बनाएंगे इस तरीके से। और यहाँ पर हमने एक सीक्वेंस लिया है, पहले हम पढ़ लेंगे, फिर then इसके बाद यहाँ पर सीक्वेंस लेंगे और इसको सीक्वेंस के नीचे से हम स्टिच कर लेंगे। फिर से हम पहले पढ़ लेंगे और फिर सीक्वेंस लेंगे। सीक्वेंस के नीचे से हम सुई को पास कर देंगे इस तरीके से। Then इसके बाद यहाँ पर हम फ्लावर्स लेंगे। सबसे पहले वाइट कलर का पर्ल लेंगे और इसके चारों तरफ हम एक कट बीड्स की आउटलाइन कर देंगे इस तरीके से और चारों साइडों से हमें इसको स्टिच कर लेना है। सो गाइस स्टिच करने के बाद यहाँ पर हम गोल्डन कलर की पत्तियों का यूज़ करेंगे, आप देख सकते हो। और इसके ऊपर हम कट बीड्स रखेंगे और फिर से हम नीडल को ले जाते हुए इसको स्टिच कर लेंगे। सो गाइस स्टिच करने के बाद अब यहाँ पर वाइट कलर का पर्ल लेंगे मोती और इसको भी हम स्टिच कर लेंगे।
सो गाइस इसी तरीके से स्टेप को फॉलो करते हुए हमें फ्लावर्स को कंप्लीट कर लेना है। बहुत ही ज़्यादा एम्ब्रॉयडरी करना इस तरीके से इजी है। आप आई होप आपको ज़रूर एक बार ट्राई करना चाहिए। और इस तरीके से आप कोई से भी फैब्रिक का यूज़ कर सकते हो, चाहे आप ऑर्गेन्जा फैब्रिक का या सिल्क फैब्रिक का भी आप यूज़ कर सकते हो। जो भी आपको पसंद हो फैब्रिक आप उसका यूज़ कर सकते हो एम्ब्रॉयडरी के लिए। और इस तरीके से हमें फ्लावर्स को कंप्लीट कर लेना है। जो हमने नेक पर फ्लावर्स बनाए थे, कहीं कहीं हमें टॉप पार्ट पर ये बूटियों को रख देना है इस तरीके से। और आप देख सकते हो हमने एम्ब्रॉयडरी को कर लिया था, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आए कि हमने किस तरीके से एम्ब्रॉयडरी जो है इसमें मटेरियल जो हमने यूज़ किया है वो किस तरीके से यूज़ किया है। अब यहाँ पर हम पत्ती बना रहे हैं और आप देख सकते हो ये हमने कट बीट्स को लेते हुए पूरी पत्ती को हमें फिल कर लेना है। और अब हम इसको वापस ले जाते हुए धागे से इसको स्टिच करेंगे अच्छे से और इस तरीके से आप देख सकते हो। सो गाइस हमें इसी तरीके से पत्ती को फिल कर लेना है और ये वाइट कलर के कट बीट्स हैं, इससे हमें पूरी पत्ती को अच्छे से फिल कर लेना है। आप देख सकते हो और हमारी जो पत्ती है वो फिल हो गई है। और आपको एम्ब्रॉयडरी जो हमारी कंप्लीट हो जाएगी, आपको कटिंग एंड stitching आगे बताएंगे। इस कहीं पर भी आप वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, अच्छे से आपको वीडियो समझ में आए कि किस तरीके से हमने एम्ब्रॉयडरी की है और इसको कटिंग किस तरीके से हमें करनी है टॉप पार्ट की। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आप देख सकते हो हमने कितनी फिनिशिंग के साथ एम्ब्रॉयडरी को कंप्लीट किया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। सो गाइस यहाँ पर हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट है और बैक पार्ट फैब्रिक की जो लेंथ है सिक्सटीन इंच है, विड्थ है थर्टीन इंच और ये हमारा फैब्रिक फोर फोल्ड है। सो गाइस जो हमने एम्ब्रॉयडरी की थी वो हमारा सेकंड पार्ट था और ये हम सबसे पहले हम शोल्डर पर मार्किंग करेंगे। शोल्डर है साढ़े सात इंच और अब हम आर्म होल लेंगे यानी कि मुट्ठे, तो वो है हमारे साढ़े सात इंच और इस तरीके से लाइन को स्ट्रेट कर देंगे। लाइन को स्ट्रेट करने के बाद यहाँ पर हम चेस्ट का मेज़रमेंट लेंगे। आपका जो भी मेज़रमेंट है उसको फोर से डिवाइड करें। तो यहाँ पर मैं साढ़े नौ इंच पर मार्क करूँगी।
अब यहाँ पर हम वन इंच का कर्व देंगे इस तरीके से। ये हमारा बैक पार्ट के लिए रहेगा और ये हमारा हाफ़ इंच फ्रंट पार्ट में हम गोलाई दे देंगे। Then इसके बाद यहाँ पर हम वेस्ट पर मार्किंग करेंगे। वेस्ट है एट इंच और डेढ़ इंच यहाँ पर हमने मार्जिन को ऐड किया है। ये हमारा फिटिंग का मार्क रहेगा, आगे की तरफ़ हमारा मार्जिन रहेगा। अब यहाँ पर हम नेक विड्थ लेंगे। नेक विड्थ है थ्री इंच और हाफ़ इंच यहाँ पर शोल्डर को डाउन करेंगे इस तरीके से। और अब हम नेक की लेंथ लेंगे, वो है हमारी सिक्स इंच। अब यहाँ पर टॉप पार्ट की कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। तो गाइस हमारी टॉप पार्ट की कटिंग हो गई है। अब यहाँ से हम बैक पार्ट को अलग कर देंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट है और इसको हम टू फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम आर्म होल की हाफ़ इंच यहाँ पर कटिंग कर देंगे इस तरीके से। आप देख सकते हो हमारे फ्रंट आर्म होल की कटिंग हो गई है और ये हमारा फ्रंट पार्ट है और ये हमारा बैक पार्ट है। अब यहाँ पर हम लाइनिंग फैब्रिक लेंगे, ये हमारा अस्तर रहेगा जो हमने एम्ब्रॉयडरी की थी उस पार्ट को रखेंगे। ये हमारा सेकंड पार्ट है और यहाँ पर हम बैक पार्ट पे भी अस्तर लगाएँगे। ये हमारा बैक पार्ट है। सेम इसी तरीके से हम इसकी भी कटिंग कर लेंगे। तो गाइस हमारी कटिंग हो गई है। अब यहाँ पर हम ये आप देख सकते हैं हमारे टू पार्ट हैं, लाइनिंग फैब्रिक और मैन फैब्रिक है ये। अब यहाँ पर एम्ब्रॉयडरी वाले पार्ट को उल्टा रखेंगे इस तरीके से और इसको स्टिच कर लेंगे नेक को। इस, इसी तरीके से हमें बैक पार्ट को भी स्टिच कर लेना है। आप देख सकते हो यहाँ पर हम हाफ़ इंच फैब्रिक को छोड़ते हुए नेक की कटिंग कर लेंगे इस तरीके से और इसमें हम छोटे छोटे स्मॉल कट लगाएँगे और इसी तरीके से ये नेक हमारा टर्न हो जाएगा। सो गाइस यहाँ पर हम इसको भी स्टिच कर लेंगे और ये हमारा फ्रंट पार्ट रहेगा। हमने फ्रंट पार्ट के नेक को स्टिच कर लिया था और नेक की जो विड्थ है सिक्स इंच है, लेंथ है सिक्स इंच और इसको नेक को स्टिच कर लेंगे और हाफ़ इंच यहाँ से फैब्रिक को हम कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को यहाँ पर छोटे छोटे स्मॉल कट लगाएँगे इसमें इस तरीके से। नेक को हम इस तरीके से टर्न कर लेंगे, बहुत ही इजीली ये टर्न हो जाता है और इस तरीके से आप देख सकते हो इसके ऊपर में स्टिच लगा देंगे। अब यहाँ पर हम एम्ब्रॉयडरी के सेकंड पार्ट को रखेंगे। अब यहाँ पर हम एम्ब्रॉयडरी के सेकंड पार्ट को रखेंगे। आप देख सकते हो हमारे थ्री पार्ट हैं और ये हमने ये हमने बैक पार्ट लिया है और इसको भी हम स्टिच कर लेंगे।
सो गाइस हमें इस तरीके से शोल्डर को स्टिच कर लेना है। आप देख सकते हो हमारा जो टॉप पार्ट है उसके शोल्डर स्टिच हो गए हैं। देन इसके बाद यहाँ पर हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। ये हमारा बॉटम पार्ट है। फैब्रिक को हमने फोर फोल्ड कर लिया है इस तरीके से और फैब्रिक आप देख सकते हो ये हमारा फोर फोल्ड है और ये फैब्रिक की क्लोज साइड है। अब यहाँ पर हम फैब्रिक की लेंथ लेंगे। फैब्रिक की जो लेंथ है वो हमारी थर्टी सिक्स इंच है और विड्थ है ट्वेंटी एट इंच। और अब हम फैब्रिक को इस तरीके से ओपन करेंगे और यहाँ से हम बैक पार्ट को अलग कर देंगे और फिर से हम फ्रंट पार्ट को लिए फैब्रिक को टू फोल्ड करेंगे। ये हमारा फैब्रिक टू फोल्ड है, आप देख सकते हो। और बीच में से हमारा फैब्रिक जो है वो क्लोज्ड है और यहाँ से हम इसको कट कर लेंगे बीच में से इस तरीके से। और हाफ इंच फैब्रिक को फोल्ड करते हुए इसको स्टिच लगा देंगे दोनों में। और यहाँ पे हम इस तरीके से प्लेट्स डालेंगे। ये हमारी फ्रंट पार्ट की प्लेट्स रहेंगी। दोनों में हमें इसी तरीके से प्लेट्स को डाल लेना है। आप चाहे यहाँ पे गैदरिंग्स भी डाल सकते हो, बट यहाँ पर मैंने प्लेट्स को डाला है और इसको हम स्टिच कर लेंगे। आप देख सकते हो प्लेट्स को हमने डाल दिया है और हाफ इंच यहाँ से फैब्रिक को भी हमने फोल्ड कर दिया है और उसको स्टिच कर लिया है। इस तरीके से अब हम टॉप पार्ट को रखेंगे और यहाँ पर हम सबसे पहले बैक पार्ट को रखेंगे। यहाँ पर हमने बैक पार्ट में भी प्लेट्स को डाल लिया था, उसको हम स्टिच कर लेंगे। सो गाइस यहाँ पर हम इसके इस तरीके से दोनों पार्टों को रखेंगे सेंटर पॉइंट पर और इनको भी स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद इस तरीके से। सो गाइस मेरा second channel भी है Rukshar libaas design के नाम से, आप मुझे वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हो। और सो गाइस यहाँ पर हमने सेवन इंच को kurti को बंद रखा है और नीचे से हमने फैब्रिक को ओपन रखा है। आई होप आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching, bye bye.